नमस्कार दोस्तों, अगर आपके घर में बच्चा है तो आज ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज हम वैसी medicine के बारे में जानेंगे जो कि बच्चों के लिए इमरजेंसी टाइम में काम आएगा। तो ये medicine, ये चारों medicine घर में रखा जाना चाहिए जो कि आपके इमरजेंसी टाइम में बहुत ही मदद मिलेगा इस medicine से। तो इस चारों में से फर्स्ट medicine जो आता है ओंडेम का सिरप। ओंडेम सिरप उल्टी के लिए यूज होता है और ये अल्केम फार्मा का बना हुआ है। जितना बार उल्टी हो आप इसको रिपीट कर सकते हैं। इसको यूज करने के बाद लगभग 10-15 मिनट तक कम से कम दूध या कोई भी चीज़ बच्चे को नहीं पिलाना होता है। इसको रहने से आपको किसी तरह से रात में या कभी इमरजेंसी में बच्चे को उल्टी हो तो आप इससे उल्टी को कंट्रोल कर सकते हैं। दूसरे नंबर का medicine जो है वो है पी एक सौ बीस। इसके अंदर पैरासीटामोल एक सौ बीस एम जी है। आप अगर किसी तरह से बुखार आ जाता है रात में या कभी भी तो आप इस सिरप को, पैरासीटामोल को यूज कर सकते हैं और आपको उस समय के लिए राहत मिल जाएगा। उसके बाद आप चाहें तो सुबह किसी डॉक्टर से मिल जाके मिल के इसका जो ट्रीटमेंट है वो स्टार्ट कर सकते हैं। आपको रात में किसी तरह से घबराने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा अगर आपके पास ये medicine रहा तो। इसलिए ये medicine भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बुखार के साथ साथ थोड़ा मोड़ा अगर शरीर में कहीं दर्द है तो भी आप इसको यूज कर सकते हैं, उस सिचुएशन में भी ये काम आएगा। इसके बाद जो आता है medicine वो है गैस्ट्रिका ड्रॉप। ये किसी भी तरह से बच्चे के पेट में अगर ऐंठन या गैस जैसा लगे तो आप उस सिचुएशन में इसको यूज कर सकते हैं। ये पेट के दर्द को भी कम करता है और किसी तरह से गैस बनता है उस सिचुएशन में ये गैस्ट्रिका ड्रॉप बहुत ही राहत देता है और इसको यूज करके आप आसानी से उस प्रॉब्लम से बच सकते हैं। ये गैस्ट्रिका ड्रॉप जो है मैनकाइंड का बना हुआ है। उल्टी के समय जब आप ओंडेम सिरप यूज करेंगे उस कंडीशन में भी आप ओंडेम सिरप के साथ कुछ देर बाद इसको दे सकते हैं। इसके बाद जो सिरप आता है ये है ओफ्लामैक एम। ओफ्लामैक एम मैक्लोड्स फार्मास्यूटिकल्स का बना हुआ है। ये बच्चों में लूज मोशन के लिए काम आता है। तो आप इस medicine को भी इमरजेंसी medicine के ग्रुप में रख के इसको भी अपने घर में रख सकते हैं और कभी वैसे कंडीशन में आप इसको यूज कर सकते हैं। ओफ्लामैक एम में दो कंपोजिशन है, ओफ्लोक्सासिन और मेट्रोनिडाजोल। ओफ्लोक्सासिन 50 एम जी इसमें मिला हुआ है और मेट्रोनिडाजोल 100 एम जी प्रत्येक 5 एम एल में ये मिला हुआ है। चलिए अब हम जानते हैं दवा का डोज के बारे में। ये ओंडेम सिरप जो है इसको एक से डेढ़ एम एल एक से दो साल के बच्चे को लगभग दिया जाएगा।
पी एक सौ बीस सिरप एक से दो साल के बच्चे को लगभग पाँच एम एल दिया जाएगा। वही गैस्ट्रिका ड्रॉप का बात करें तो इसको एक एम एल लगभग एक साल से लेकर के तीन साल के बच्चे को दिया जाएगा। इसको सुबह शाम आप दे सकते हैं। या कभी भी अगर पेट में ऐंठन हो या पेट मरोड़े तो उसको पाँच से छः घंटा बाद इसको रिपीट कर सकते हैं। वहीं ओफ्लामैक एम सिरप का बात करें तो इसका भी डोज पाँच एम एल एक साल से लेकर के ढाई साल तक के बच्चे को दिया जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर ये चारों medicine आपके पास है तो रात में या कभी इमरजेंसी टाइम में बच्चे को किसी तरह से दिक्कत अगर हुआ तो उस समय आप इस medicine को अप्लाई कर सकते हैं। तो उस आप ऐसा कर सकते हैं कि ये चारों medicine घर में रखें और अपने जो डॉक्टर होंगे उनसे जाके एक बार मिल के उनका डोज इसमें से लिखवा लीजिएगा, क्योंकि बॉडी वेट के हिसाब से बच्चों का जो medicine होता है वो चलता है। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई medicine के साथ। मैं हूँ फार्मासिस्ट Vivek कुशवाहा। तब तक के लिए नमस्कार।